कार्यकर्ताओं की भीड़ कार्यालय के अंदर दाखिल होती है। केंद्र से मध्य प्रदेश में भेजे गए एक मंत्री से मिलने के लिए भीड़ आती है और ये भीड़ इतनी आक्रोशित हो जाती है कि मंत्री के साथ झूमा झटकी तक कर देती है। हालात अगर बेकाबू हो जाते तो शायद मंत्री पिट भी सकते थे, लेकिन उनकी जगह पिट जाता है Security Guard. आखिर कौन है ये मंत्री और कहां पर होते हैं ये हालात बेकाबू और क्या है इसकी वजह, आइए जानते हैं इस वीडियो में। नमस्कार, मैं हूं girraj शर्मा और आप देख रहे हैं Saral Talk. मध्य प्रदेश के जबलपुर से सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल होता है। ये वीडियो किसी और का नहीं बल्कि भाजपा के केंद्रीय मंत्री और मध्य प्रदेश के चुनाव प्रभारी Bhupendra Yadav का होता है। जैसे ही भाजपा अपनी पांचवी सूची जारी करती है और 92 कैंडिडेट्स की लिस्ट आती है, उसके बाद उत्तर मध्य विधानसभा सीट से जिस कैंडिडेट को ticket दिया जाता है उसके बाद कुछ कार्यकर्ता आक्रोशित हो जाते हैं। ये कार्यकर्ता किसी और के नहीं बल्कि धीरज पटेरिया और पूर्व मंत्री शरद जैन के होते हैं। ये कार्यकर्ता वहां से निकल करके संभागीय कार्यालय पहुंचते हैं और मंत्री Bhupendra Yadav से मिलना चाहते हैं और कहना चाहते हैं कि abhilash Pandey, जो कि भाजपा युवा मोर्चा के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष होते हैं, उन्हें ये ticket न दिया जाए। जैसे ये कार्यालय के अंदर दाखिल होते हैं, माहौल इस तरीके का हो जाता है कि Bhupendra Yadav से झूमा झटकी धक्का मुक्की तक हो जाती है। इनका अंगरक्षक जैसे तैसे इन्हें आगे की ओर ले जाता है। तो वीडियो में आप साफ तौर पर देख सकते हैं कि Security Guard के भी साथ मारपीट हो जाती है, Security Guard के साथ भी अभद्रता होती है और गालियों का उपयोग किया जाता है। Security Guard अपने आप को रोक नहीं पाता और अपना हाथ जब अपनी कमर पर लगी हुई बंदूक की तरफ बढ़ाता है तो 3 से 4 लोग इसे रोक लेते हैं, जैसे तैसे समझाते हैं। ये वीडियो बड़ी ही तेजी के साथ सोशल मीडिया पर वायरल होता है।
अबे पीछे आना, अबे पीछे आ, पीछे आ, मोबाइल क्या बनाएगा कैमरा लेके।
लेकिन सबसे बड़ा सवाल यहां पर यह उठता है कि भाजपा जो संस्कारवान पार्टी है, जो हर किसी को संस्कार के उपदेश देती है, यहां पर वो संस्कार कहां चले जाते हैं? क्या ये हालात और बेकाबू भी हो सकते थे? क्या भाजपा के मंत्री Bhupendra Yadav इस जगह पिट भी सकते थे और Security Guard जिसके साथ इस प्रकार का व्यवहार हुआ है वो भी उस समय कुछ नहीं कर पाता? जैसे जैसे चुनाव नजदीक आएगा, क्या इस प्रकार की घटनाएं आमतौर पर देखने को मिलेंगी? आप लोग इस पर जो भी सोचते हो कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दीजिए। इस वीडियो को हर जगह शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ Saral Talk के Facebook, Twitter, Telegram, Instagram page को आप जरूर फॉलो कीजिए। और सभी से एक अपील है कि Saral Talk को ज्वाइन व थैंक्स बटन के द्वारा आर्थिक रूप से जरूर सहयोग प्रदान कीजिए, जिससे हम और बेहतर स्वतंत्र पत्रकारिता कर सकें। नमस्कार।